UPA सरकार के दौर में पूर्व केंद्रिय मंतरी प्रफुल पटेल को एर इंडिया के ठेके के लिए कई लाख डॉलर की रिश्वत दी गई थी कैनेडा की सुपीरियर कोट का ये संसनी खेज फैसला आया है इस फैसले में गवाहों के बयानों का दिक्र है जिसमें ये लिखा है कि फेशियर रेकागनिशन यानि चेहरे से व्यक्ति के पहचान के सौफ़वेर का ठेका एर इंडिया से हासिल करने के लिए दलाली और रिश्वत का खेल खेला गया कोट ने फैसले में गवाहों के बयान का जिक्र किया है साफ लिखा है क्रिप्टो मेट्रिक्स कैनेडा लिमिटेड ओफ ओटोवा नाम की कंपनी ने भारत के ततकालीन उड्डैन मंतुरी पी एफ यानि प्रफुल पटेल को और कई बड़े अफसरों को साढ़े चार लाख डॉलर यहीं तकरीबन तीन करोड रुपए की रिश्वत दी इसमें नजीर कारीगर नाम के एनराए ने एहम भूमिका नभाई कारीगर को तीन साल की कैड की सजा सुना दी गई है हला कि प्रफुल पटेल ने आईबियन सेवन से खास बातचीत में आरोपों को बेबुनियाद बताया है साथ ही उन्हें कहा है कि वो 2012 में ही तदकालीन प्रधान मंतरी को इस विशय में जानकारी दे चुके थे लेकिन ये मामला लगता है यहाँ खत्म होने वाला नहीं है इंडिया नौ बजे में आज इतना ही ब्रेक के बाद स्पेशल रपोर्ट